मिथिला के जंगलों में बहुत समय पहले एक सियार रहता था। वह बहुत आलसी था। पेट भरने के लिए खरगोशों वचूहों का पीछा करना वह उनका शिकार करना उसे बड़ा भारी लगता था। शिकार करने में परिश्रम तो करना ही पड़ता है ना। दिमाग उसका शैतानी था। यही तिकडम लगाता रहता कि कैसे ऐसी जुगार्दस लड़ाई जाए जिससे बिना हाथ पैर हिलाए भोजन मिलता रहे। खाया और सो गए। एक दिन उसी सोच में डूबा वह सियार एक जाड़ी में दुबका बैठा था। बाहर चूहों की टोली उचल कूद वह भाग दौड करने में लगी थी। उनमें एक मोटा सा चूह था जिसे दूसरे चूहे सरदार कहकर बुला रहे थे और उसका आदेश मान रहे थे। सियार उन्हें देखता रहा। उसके मुंग से लाट पकती रही। फिर उसके दिमाग में एक तरकीब आई। जब चूहे वहां से गए तो उसने दबे पाव उनका पीछा। किया। कुछ ही दूर उन्चूहों के बिल थे। सियार वापस लोटा। दूसरे दिन प्राथा ही वह उन्चूहों के बिल के पास जाकर एक टांग पर खड़ा हो गया। उसका मुह उखते सूरज की ओर था। आँखे बंद थी। चूहे बिलों से निकले तो सियार को उस अनोखी मुद्रा में खड़े देखकर वे बहुत चकित हुए। एक चूहे ने जरा सियार के निकट जाकर पूछा। सियार मामा, तुम इस प्रकार एक टांग पर क्यों खड़े हो। तियार एक आँख खोल कर बोला। मूर्ख, तुने मेरे बारे में नहीं सुना कभी। मैं चारों टांगें नीचे टिका दूँगा, तो धरती मेरा बोज नहीं संभाल पाएगी। ये डोल जाएगी। साथ ही तुम सब नश्ट हो जाओगे। मी, तुम्हारे ही कल्यान के लिए मुझे एक टांग पर खड़े रहना पड़ाता है। चूहों में खुसर-पुसर हुई। चूहों के सरदार ने कहा। हे महान सियार, हमें अपने बारे में कुछ बताईए। सियार ने ढोंग रचा। मैंने सैकड़ों वर्ष हिमालय परवत पर एक टांग पर खड़े होकर तपस्या की। मेरी तपस्या समाप्थ होने पर फूलों की वर्षा की। भगवान ने प्रकट होकर कहा कि मेरे तपसे मेरा भार इतना हो गया है कि मैं चारों पैर धर्ती पर रखूं तो धर्ती गिरती हुई ब्रह्मांड को फोटदा कर दूसरी ओर निकल जाएगी। धर्ती मेरी कृपा पार ही टिकी रहेगी। तब से मैं एक टांग पर ही खड़ा हूँ। मैं नहीं चाहता कि मेरे कारण दूसरे जीवों को कश्ट हो। एक चुहे ने पूछा तपस्वी मामा, आपने अपना मुंह सूरज की ओर क्यों कर रखा है। सियार ने उतर दिया, सूर्य की पूजा के लिए। दूसरे चुहे ने कहा, और आपका मुंग क्यों खुला है। सियार बोला, हवा खाने के लिए। मैं केवल हवा खाकर जिन्दा रहता हूँ। मुझे खाना खाने की जरूरत नहीं पड़ती। मेरे तपका बल हवा को ही पेट में भांती-भांती के पकवानों में बदल देता है। उसकी इस बात को सुनकर चुहों पर जबरदस्त प्रभाव पड़ा। अब सियार की और से उनका सारा भय जाता रहा। वे उसके और निकटा गए। अपनी बात का असर चुहों पर होता देख मकार सियार दिल ही। दिल में खूब हनसा। अब चुहे महात्पस्वी सियार के भक्त बन गए। सियार एक टांग पर खड़ा रहता। चुहों की टोलियां भक्ती रस में डूपकर अपने बिलों में घुसने लगती। और अपना नाटक चालू रखता। चुहों की संख्या कम होने लगी। चुहों के सरदार की नजर से यह बात छिपी नहीं रही। एक दिन सरदार ने सियार से पूछी लिया। हे महात्मा सियार, मेरी टोली के चुहे मुझे कम होते नजर आ रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है। सियार ने आरशिवात की मुद्रा में हाथ उठाया। हे चतुर मूशक, यह तो होना ही था। जो सच्चे मन से मेरी भक्ती लरेगा, वह सशरीर बैकुंठ को जाएगा। बहुत से चुहे भक्ती का फल पा रहे हैं। चुहो के सरदार ने देखा कि सियार मोटा, हो गया है। कहीं उसका पेट ही तो वह बैकुंठ लोक नहीं है, जहां चुहे जा रहे हैं। चुहो के सरदार ने बाकी बचे चुहो को चेताया और स्वयम उसने दूसरे दिन सबसे बाद में बिल में घुसने का निश्चय किया। भजन समाप्त होने के बाद चुहे बिलों में घुसे। सियार ने सबसे अंत के चुहे को दबोचना चाहा चुहों का सरदार पहले ही चौकनना था वह दाव मारकर सियार कब पंजा बचा गया असलियत का पता चलते ही वह उचल कर सियार की गर्दन पर छड़ गया और उसने बाकी चुहों को हमला करने के लिए कहा साथ ही उसने अपने दाथ सियार की गर्दन में गढ़ा दिये बाकी चुहे भी सियार पर जपटे और सबने कुछी देर में महात्मा सियार को कंकाल सियार बना दिया केवल उसकी हड़ियों का पिंजर बचा रह गया